अगली खबर की ओर आपको बता दें कि Rajasthan की गहलोत सरकार ने 44 बोर्ड, निगम और आयोगों में अट्ठावन नेताओं को राजनीतिक नियुक्तियां दी हैं। विधायकों और वरिष्ठ नेताओं को राजनीतिक नियुक्तियों में जगह देकर उन्हें संतुष्ट करने का प्रयास किया गया है। निर्दलीय विधायक महादेव सिंह खंडेला को किसान आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है, जबकि पूर्व प्रदेश अध्यक्ष चंद्रभान को बीसू का उपाध्यक्ष और पूर्व नेता प्रतिपक्ष रामेश्वर डूडी को state agro industries development board का अध्यक्ष बनाया गया है। तो वहीं मुख्यमंत्री गहलोत के नजदीकी धर्मेंद्र राठौड़ को आरटीडीसी और पुखराज पाराशर को जन अभाव अभियोग निराकरण समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। इधर बसपा से कांग्रेस में आने वाले विधायक जोगेंद्र सिंह अवाना को देवनारायण बोर्ड अध्यक्ष, दीपचंद खैरिया को किसान आयोग उपाध्यक्ष और लाखन मीणा को डांग विकास बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया है। प्रियंका गांधी के साथ उत्तर प्रदेश में सह प्रभारी सचिव धीरज गुर्जर और जुबेर खान को भी बड़े पद दिए गए हैं। धीरज गुर्जर को स्टेट सीड कॉरपोरेशन का अध्यक्ष और जुबेर खान को मेवात क्षेत्रीय विकास बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। आपको बता, आपको बता दें कि गहलोत सरकार ने कल राजनीतिक नियुक्तियां की है। चौवालीस बोर्ड निगमों में अट्ठावन लोगों की नियुक्तियां कल की गई हैं। दस विधायकों को अध्यक्ष और एक को उपाध्यक्ष बनाया गया है। चहेतों को भी इन नियुक्तियों का लाभ दिया गया है। प्रियंका गांधी के साथ तैनात दोनों सचिवों को भी पद दिए गए हैं। आपको बता दें कि गहलोत सरकार ने कल राजनीतिक नियुक्तियां कर दी हैं। चौवालीस बोर्ड निगमों में अट्ठावन राजनीतिक नियुक्तियां की गई हैं।